नमस्कार दोस्तों, जैसा कि हम सब जानते हैं कि इस बार 26 सितंबर से नवरात्रे शुरू हो रहे हैं और नवरात्रे हिंदू धर्म में बहुत महत्व रखते हैं। इन दिनों को बहुत शुभ और शुद्ध माना जाता है। कहा जाता है कि माँ इन दिनों में अति प्रसन्न और ममतामयी रूप में होती हैं और वो अपने भक्तों पर बड़े आसानी से, अगर वो श्रद्धा से और सही तरीके से उनका स्मरण करते हैं तो वह बड़ी ही जल्दी उन पर प्रसन्न होती हैं और उनकी सारी मनोकामनाएँ पूर्ण करती हैं। तो आज मैं आपको एक आसान सा टिप देने वाली हूँ, जिससे कि आप माँ का आशीर्वाद बड़ी ही आसानी से प्राप्त कर सकते हैं। दोस्तों, नवरात्रों के नौ दिनों में माता के नौ स्वरूपों की पूजा की जाती है और हर रोज़ एक अलग प्रकार का फूल माता को अर्पित किया जाता है, जिससे माँ अति शीघ्र प्रसन्न होकर हमें अपना आशीर्वाद देती हैं। तो चलिए जानते हैं कि वो कौन से प्रकार के फूल हैं जो माता को इन दिनों में अर्पित किए जाते हैं। नवरात्रि के पहले दिन माँ शैलपुत्री की पूजा की जाती है और माँ शैलपुत्री को प्रसन्न करने के लिए उन्हें सफ़ेद कनेर के फूल अर्पित किए जाते हैं। ऐसा करने से माँ हमें सुख समृद्धि और धन धान्य का आशीर्वाद देती हैं। दूसरे दिन माँ ब्रह्मचारिणी की पूजा की जाती है। माँ ब्रह्मचारिणी को वट वृक्ष के पत्ते और वट वृक्ष के फूल अर्पित किए जाते हैं। ऐसा करने से माँ हमें ज्ञान और बुद्धि देती हैं, हमें व्यापार में भी सफलता हासिल होती है। तीसरे दिन माँ चंद्रघंटा की पूजा की जाती है। चंद्रघंटा माँ को शंख पुष्पी के फूल अति प्रिय हैं। चंद्रघंटा माँ को शंख पुष्पी के फूल अर्पित करने से हमारे जश में वृद्धि होती है, घर में खुशहाली आती है, सुख समृद्धि आती है। नवरात्रि के चौथे दिन माँ कुष्मांडा की पूजा की जाती है। माँ कुष्मांडा को पीले रंग के फूल अति प्रिय हैं। माँ कुष्मांडा को पीले रंग के फूल अर्पित करने से वह हमें स्वास्थ्य का आशीर्वाद देती हैं। वाक सिद्धि के लिए भी आप माँ कुष्मांडा की पूजा कर सकते हैं। नवरात्रों के पांचवें दिन स्कंद माता की पूजा की जाती है। माँ को नीले फूल अति प्रिय हैं। स्कंद माँ को नीले फूल अर्पित करने से संतान सुख की प्राप्ति होती है। अगर आपको कहीं से नीले फूल प्राप्त ना हो तो आप पीले फूल भी माता को अर्पित कर सकते हैं। इससे हमारे घर में सुख समृद्धि आती है। नवरात्रि के छठे दिन माँ कात्यायनी की पूजा की जाती है और इस दिन माँ को गेंदे के फूल और बेर के पेड़ के फूल चढ़ाए जाते हैं। ऐसा करने से माँ की विशेष कृपा हम पर बनी रहती है। माँ की कृपा से हम अपने शत्रुओं पर विजय प्राप्त कर सकते हैं।
नवरात्रि के सातवें दिन माँ के कालरात्रि स्वरूप को पूजा जाता है। कालरात्रि माँ को कमल कृष्ण के फूल बहुत पसंद हैं। ये फूल नीले रंग के होते हैं और ये फूल ना मिलने की स्थिति में आप कोई भी नीले रंग का फूल माँ के चरणों में अर्पित कर सकते हैं। कहा जाता है कि कालरात्रि माँ की पूजा करने से हम अपने हर तरह के डर पर विजय प्राप्त कर लेते हैं। नवरात्रि के आठवें दिन महागौरी की पूजा की जाती है। महागौरी को मोगरे के फूल बहुत पसंद हैं। महागौरी के चरणों में मोगरे के फूल अर्पित करने से हमारे घर परिवार पर उनका आशीर्वाद हमेशा बना रहता है। नवरात्रि के नौवें दिन माँ सिद्धिदात्री की पूजा की जाती है। सिद्धिदात्री माँ का आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए उनके चरणों में गुड़हल के फूल चढ़ाए जाते हैं। तो दोस्तों, कैसी लगी आपको आज की हमारी ये वीडियो? मुझे पूरा यकीन है कि अब तक आप इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर चुके होंगे। जानकारी अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करिए और विश्वास रखिए, अगर आप ये छोटे छोटे उपाय करते हैं तो आप माता को जल्दी ही प्रसन्न कर लेंगे और अपने जीवन के सारी मुश्किलों को हल कर लेंगे। आपकी सारी मनोकामनाएं ज़रूर पूर्ण होंगी। तो दोस्तों, फिर मिलते हैं मेरी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक take care and stay happy.